हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं Divya Verma एंड आप सभी लोग हैं मेरे साथ इंडिया के बेस्ट स्टडी चैनल पर, जिसका नाम है स्मार्ट स्टडी 101। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP TGT PGT संबंधित कला का एक महत्वपूर्ण टॉपिक, और टॉपिक है आज का ईरानी शैली। दोस्तों, आज हम लोग ईरानी शैली के बारे में पढ़ेंगे और ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसलिए सभी लोग इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा, एक भी पॉइंट आप लोग मिस करके नहीं जाएंगे। गाइस, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार की अन्य वीडियोस भी आपके पास पहुंच सकें। तो चलिए दोस्तों, टाइम को वेस्ट किए बिना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ईरानी शैली, ईरानी शैली का समय है चौदहवीं से सोलहवीं सदी, ठीक है। ईरानी शैली का समय क्या है? चौदहवीं से सोलहवीं सदी। और ईरानी शैली के अन्य नाम भी हैं, जैसे फ़ारसी शैली, हिरात शैली या फिर पर्शियन शैली। तो इसके जो अन्य नाम है ये ध्यान रखिएगा। ईरानी व मुस्लिम कला का जन्म समरकंद व हिरात में हुआ था। ईरानी या फिर मुस्लिम कला का जन्म कहाँ हुआ था? समरकंद व हिरात में। यह कला पंद्रहवीं सदी में तैमूर वंश के संरक्षण में उत्कृष्टता को प्राप्त होती है, ठीक है। ईरानी कला जो है वो तैमूर वंश के संरक्षण में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंचती है, ठीक है, इसका चरमोत्कर्ष होता है। आगे देखते हैं, शाहरुख जो कि तैमूर का पुत्र था, इसने अपने दरबार में कवियों और चित्रकारों को आश्रय दिया। शाहरुख कौन था? तैमूर का पुत्र था और ये स्वयं एक कलाकार और कवि था। ध्यान रखिएगा, शाहरुख कौन था? तैमूर का पुत्र था और शाहरुख स्वयं एक कलाकार और कवि था। इसने अपने दरबार में कवियों और चित्रकारों को आश्रय दिया। शाहरुख स्वयं एक कवि भी था। इसी के समय ईरानी चित्रकला उत्कृष्टता को प्राप्त होती है और शाहरुख के समय ही ईरानी कला उत्कृष्टता को प्राप्त होती है, ठीक है, इसका चरमोत्कर्ष होता है। देखिए, जो भी हो, जो भी शासक होता है, जिस चीज़ में अपनी रुचि दिखाता है उसी को वो बढ़ावा देता है। तो जो शाहरुख थे ये स्वयं एक कवि थे और एक चित्रकार भी थे, इसलिए इन्होंने चित्रकारों और कवियों को बढ़ावा दिया, ठीक है। ईरानी चित्रकला में कमालुद्दीन बेहजाद व शाह मुजफ्फर जैसे उच्च कोटि के कलाकार थे, जिनमें बेहजाद प्रमुख हैं, ठीक है। ईरानी कला के दो कलाकार जो प्रमुख हैं, इन्हें आप ध्यान रखना, कमालुद्दीन बेहजाद और शाह मुजफ्फर, ठीक है, जिसमें आगे हम लोग अभी बेहजाद के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि इस बेहजाद जो है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चित्रकार हैं, तो आपको बस इन्हीं को ध्यान रखना है। आगे देखते हैं बेहजाद। बेहजाद को पूर्व का राफेल भी कहा जाता है, ठीक है। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ये ध्यान रखिएगा। पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है? तो बेहजाद को। आगे देखते हैं, बेहजाद का समय है चौदह सौ पचास से पंद्रह सौ पैंतीस, ठीक है, चौदह सौ पचास से पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी। आगे देखते हैं, यह हिरात ईरान का निवासी था। बेहजाद कहाँ का निवासी था? हिरात ईरान का निवासी था, ठीक है। बेहजाद ईरान शैली का सबसे उच्च कोटि का कलाकार था। जो बेहजाद है वो ईरानी शैली का सबसे उच्च कोटि का कलाकार था। इसे पूर्व का राफेल या फिर राफेल ऑफ द ईस्ट कहा जाता है। बेहजाद को पूर्व का राफेल या फिर राफेल ऑफ द ईस्ट कहा जाता है। आगे देखते हैं। शुरुआत में बेहजाद सुल्तान बोंगरा के दरबार में काम करता था। उसके बाद सुल्तान शाह इस्माइल के संरक्षण में काम करने लगा। स्टार्टिंग में बेहजाद सुल्तान बोंगरा के दरबार में काम करता था, लेकिन इनकी मृत्यु के बाद जो बेहजाद है वो कहाँ जाता है? सुल्तान शाह इस्माइल के संरक्षण में काम करने लगता है। ऐसा माना जाता है कि इसने बाबर के समय में भी कार्य किया है, ठीक है। इसका वर्णन बाबर ने स्वयं अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी, जिसे बाबरनामा कहते हैं, उसमें किया है, ठीक है। तो ऐसा माना जाता है कि जो बेहजाद है इसने बाबर के समय में भी काम किया है, क्योंकि बाबर ने अपने बाबरनामा में बेहजाद का वर्णन किया है, ठीक है। इसी से ये आइडिया लगाया जाता है कि बेहजाद ने बाबर के समय में भी कार्य किया है। आगे देखते हैं। बेहजाद को हिरात शैली का जनक कहा जाता है। इसके समय हिरात नगर ईरानी शैली का प्रमुख केंद्र था। बेहजाद को हिरात शैली का जनक कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बेहजाद को हिरात शैली का जनक कहा जाता है और इसी के समय हिरात नगर जो है, हिरात नगर ईरानी शैली का प्रमुख केंद्र था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं। नोट, बाबर ने तुजुक ए बाबरी में बताया है कि बेहजाद दाढ़ी युक्त चेहरे बनाता था और शाह मुजफ्फर दाढ़ी रहित चेहरे बनाता था। ये ध्यान रखिएगा, कौन दाढ़ी युक्त चेहरे बनाता था और कौन दाढ़ी रहित चेहरे बनाता था। तो ध्यान रखिए, जो बेहजाद था, ठीक है, बेहजाद दाढ़ी युक्त चेहरे बनाता था, ठीक है, दाढ़ी सहित चेहरे बनाता था। और जो शाह मुजफ्फर था ये दाढ़ी रहित या फिर बिना दाढ़ी के चेहरे बनाता था, ठीक है, इसके चेहरों में दाढ़ी नहीं होती थी, ठीक है, बगैर दाढ़ी के चेहरा बनाता था। आगे देखते हैं ईरानी शैली की विशेषताएं। अब ईरानी शैली की कुछ अपनी विशेषताएं भी हैं, चलिए देखते हैं। ईरानी कला रेखा प्रधान है। ईरानी कला रेखा प्रधान है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो ध्यान रखिएगा कि ईरानी कला जो है उसमें रेखा जो है वही प्रमुख है, उस वही की उसी की प्रधानता है। ईरानी चित्रों में अलंकारिकता अधिक है। ईरानी चित्रों में अलंकारिकता भी अधिक है। रंग अमिश्रित एवं चटकीले प्रयुक्त हुए हैं और पृष्ठभूमि मंद रंग के द्वारा बनाई गई है। रंग अमिश्रित यानी कि रंग जो है वो डायरेक्ट लगाए गए हैं, उसमें मिश्रण नहीं किया गया है, ठीक है। अमिश्रित रंग, बिना मिश्रण के, ठीक है, अमिश्रित रंग प्रयुक्त किए गए हैं। और कैसे हैं? चटकीले हैं, बहुत ज़्यादा चटकीले हैं। पृष्ठभूमि को मंद रंग के बन-, द्वारा बनाया गया है। जो पृष्ठभूमि बनाई गई है उसे मंद या फिर हल्के रंग के द्वारा बनाया गया है। ईरानी कला पर चीनी व अजंता का प्रभाव है। ईरानी कला पर चीनी और अजंता का प्रभाव है, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, पुरुषों को सरों के वृक्ष के समान व स्त्रियों को लताओं के समान चित्रित किया गया है। ईरानी शैली में आकृतियों के चेहरे पौने दो चश्मे के बनाए गए हैं। ये ध्यान रखिएगा कि ईरानी शैली में जो आकृतियां बनाई गई हैं उनके चेहरे कैसे बनाए गए हैं? पौने दो चश्मे, ठीक है। अधिकतर आकृतियों के चेहरे पौने दो चश्मे के बनाए गए हैं। चित्रकारों के नाम लिखने की परिपाटी की शुरुआत ईरानी कला से ही मानी जाती है, ये पॉइंट ध्यान रखने रखिएगा, ठीक है। चित्रकारों के नाम लिखने की परिपाटी की शुरुआत जो है वो ईरानी कला से ही होती है। हाशिया चित्रण ईरानी कला की देन है, ये ध्यान रखिएगा, जो हाशिया चित्रण है वो ईरानी कला की ही देन है, ठीक है। आगे देखते हैं, ईरानी शैली में आकृतियों को लंबा लबादा, चोगा पगड़ी तथा कूल्हेदार साफा पहने हुए चित्रित किया गया है। ईरानी रेखा में, ईरानी शैली में, ईरानी शैली में क्षितिज रेखा सदैव ऊपर की ओर दर्शाई गई है। ईरानी शैली में जो क्षितिज रेखा है उसे ऊपर की ओर दिखाया गया है। भवनों को सूक्ष्म नक्काशी युक्त श्वेत मीनार नुमा तथा मेहराबदार बनाया गया है। जो भवन बनाए गए हैं उसमें बारीकी नक्काशी की गई है, ठीक है। सूक्ष्म नक्काशी यानी कि बारीकी से काम हुआ है, श्वेत मीनार नुमा तथा मेहराबदार बनाया गया है। आगे देखते हैं, ईरानी शैली में दिन का दृश्य दिखाने के लिए पीले व सफ़ेद रंग का प्रयोग किया गया है, जबकि रात के दृश्यों में काले व नीले रंग का प्रयोग किया गया है। ईरानी शैली में चित्रकारों को जब दिन का दृश्य दिखाना होता था तब पीले और सफ़ेद रंगों का प्रयोग करते थे, लेकिन रात के दृश्यों में काले और नीले रंग का प्रयोग करते थे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस यहीं तक। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। और इसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक आपका होगा मुगल शैली, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करिएगा, बहुत जल्द वो भी वीडियो आपकी अपलोड की जाएगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।